हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है MR. SANJAY VERMA. आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं bijali fitting वाले मॉडलर lohe ke box. जब भी हम कोई नया घर बनाते हैं, ऑफिस बनाते हैं, Hospital बनाते हैं, तो हम अंडरग्राउंड फिटिंग करवाते हैं। अंडरग्राउंड फिटिंग करवा के हम स्विच सॉकेट लगवाते हैं। स्विच सॉकेट जिसके ऊपर लगते हैं, यानी कि सीट वगैरह लगती है, तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये आप सामने देख सकते हैं, इस तरह के lohe ke box दीवार के अंदर लगवाने पड़ते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको ये जो बक्से हैं ये कितने मॉड्यूल के आते हैं, किस साइज़ के होते हैं, इनका होलसेल प्राइस क्या है, कस्टमर प्राइस क्या है, वह सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इनके साइज और मॉड्यूल के बारे में। तो सबसे पहले वाला जो बॉक्स है वह तीन तीन के साइज़ का है, यानी कि तीन इंच इसकी लंबाई और तीन इंच ही इसकी चौड़ाई है। इसको हम दो मॉड्यूल का बॉक्स या फिर एक मॉड्यूल का बॉक्स भी बोल सकते हैं। एक मॉड्यूल का मतलब होता है कि जो एक स्विच आता है उसको हम एक मॉड्यूल बोलते हैं। जो सॉकेट का साइज होता है वह दो मॉड्यूल का होता है। तो वैसे हम इस वीडियो के अंदर एक मॉड्यूल के हिसाब से ही बात करने वाले हैं कि बॉक्स कितने मॉड्यूल का है। तो ये तीन तीन के साइज़ का बॉक्स आपने सामने देख लिया है, जिसको हम एक मॉड्यूल और दो मॉड्यूल बोल सकते हैं। उससे आगे वाला जो बॉक्स है वह चार तीन का बॉक्स है, यानी कि इसकी जो लंबाई है वह चार इंच की है और चौड़ाई जो है वह तीन इंच की है। इसको हम तीन मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं, यानी कि इसके अंदर हम तीन स्विच लगा सकते हैं। यदि आपको एक स्विच और एक सॉकेट लगानी है तो आप वह भी लगा सकते हैं। इससे आगे आ जाता है पाँच तीन का बॉक्स। इसकी जो लंबाई है पाँच इंच की है और जो चौड़ाई है वह तीन इंच की है। इसको हम चार मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। इसके अंदर आपको चार स्विच लगाने हैं, आप चार स्विच लगा सकते हैं। यदि आपको दो सॉकेट लगाने हैं आप दो सॉकेट भी लगा सकते हैं। दो स्विच या एक सॉकेट लगाने इस तरह से भी आप लगा सकते हैं। इससे आगे वाला जो बॉक्स है वह है आठ तीन का बॉक्स। इसको हम छः मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। इसकी जो चौड़ाई है वह तीन इंच की है और जो लंबाई है वह आठ इंच की है। इस बॉक्स के अंदर आप छः स्विच लगा सकते हैं। यदि आपको एक सॉकेट लगानी है, चार स्विच लगाने हैं वह लगा सकते हैं। आपको दो स्विच दो सॉकेट लगानी है वह भी लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा फिटिंग के अंदर यह बॉक्स यूज किया जाता है। इससे आगे वाला जो बॉक्स है वह पाँच पाँच का बॉक्स, पाँच इंच इसकी लंबाई है, पाँच इंच इसकी चौड़ाई है। इसको हम आठ मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। इसके अंदर आप आठ स्विच लगा सकते हैं, यानी कि इसके अंदर आपको दो सॉकेट लगानी है, चार स्विच लगाने हैं वह लगा सकते हैं। जैसे कि एक रेगुलेटर लगाना है, दो सॉकेट लगानी है, दो तीन स्विच लगाने, इस तरह से आप सेटिंग कर सकते हैं। इससे आगे वाला जो बॉक्स है वह आठ छः का बॉक्स। इसकी जो लंबाई है वह आठ इंच की है और जो चौड़ाई है वह छः इंच की है। इसको हम बारह मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। bijali fitting के अंदर यह बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है, यानी कि इसके अंदर हम बारह स्विच लगा सकते हैं। और जो आइटम है आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं। सॉकेट लगानी है, रेगुलेटर है, इस तरह के जो सभी आइटम होते हैं वह।
इससे आगे हम जो बॉक्स लेते हैं वह आते हैं नौ तीन का बॉक्स और दस तीन का बॉक्स, दोनों ही सामने आपको दिखाई दे रहे हैं। यानी कि नौ तीन का बॉक्स उसकी लंबाई नौ इंच की है और जो चौड़ाई है वह तीन इंच की है। इसी तरह से जो दस तीन का जो बॉक्स है उसकी जो लंबाई है दस इंच की है, जो चौड़ाई है वह तीन इंच की है। इन दोनों बॉक्सों को हम आठ मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। आप सामने देख सकते हैं। कई कंपनियों की जो सीट होती है कुछ स्पेशल होती है जो कि सिर्फ दस तीन के बॉक्स पे ही आती है, तो इसलिए उसे दस तीन का बॉक्स लगवाना पड़ता है। तो इसके अलावा वैसे जो मार्केट के अंदर हम बात करते हैं आठ मॉड्यूल का बॉक्स की, तो नौ तीन का ही बॉक्स सबसे ज़्यादा मार्केट के अंदर बिकता है। यदि आप भी बिजली फिटिंग करा रहे हैं और इन दोनों बॉक्सों में से आपको एक सेलेक्ट करना है तो आप नौ तीन का ही बॉक्स सेलेक्ट करें, क्योंकि इसका प्राइस भी कम है। इसके अलावा लगभग सभी कंपनियों की सीट नौ तीन के बॉक्स के ऊपर आसानी से लग जाती है। अब हम लेते हैं इससे अगला बॉक्स। इससे अगला जो बॉक्स है वह है आठ आठ का बॉक्स, यानी कि आठ इंच इसकी लंबाई है और आठ इंच इसकी चौड़ाई है। इसको हम अठारह मॉड्यूल का बॉक्स बोलते हैं। इसके अंदर हम अठारह स्विच लगा सकते हैं। यह जो बॉक्स होता है सबसे कम फिटिंग के अंदर यूज होता है। इस बॉक्स का उपयोग हम अधिकतर ओनली जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां होती हैं वहाँ पर ज़्यादा स्विच लगाने होते हैं वहीं पर करते हैं। नॉर्मल घर वगैरह के अंदर इस बॉक्स का उपयोग नहीं किया जाता। ये सभी बॉक्स मैंने आपको दिखा दिया है कितने मॉड्यूल के हैं, इस तरह की भी जानकारी आपको दे दी, किस साइज़ के हैं वह भी आपको हमने बता दिया है। अब हम बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में। प्राइस डिपेंड रहता है लोहे की क्वालिटी के ऊपर, क्योंकि यह lohe ke box होते हैं। हमने जो आपको इस वीडियो के अंदर दिखाई हैं यह ब्लैक कलर के हेवी वेट के अंदर और हेवी क्वालिटी के अंदर lohe ke box हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम इनके प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं। इसके अलावा हल्के बॉक्स भी आपको मार्केट के अंदर देखने को मिल जाएंगे, परंतु मैं आपको हेवी क्वालिटी वाले बेस्ट ही बॉक्स बिजली फिटिंग के अंदर यूज़ करने के लिए बोलूँगा, क्योंकि यह जल्दी से जंग नहीं पकड़ते हैं और इनकी जो क्वालिटी होती है, जो चादर होती है वह हेवी होती है। इसके अलावा जब हम स्क्रू वगैरह टाइट करते हैं तो अच्छे से हम इन बॉक्स के ऊपर फिट कर सकते हैं। हल्के जो बॉक्स होते हैं कुछ समय बाद में उनके ऊपर जंग लग जाता है, वह जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं, परंतु हेवी क्वालिटी वाले जल्दी से जंग नहीं पकड़ते हैं और लगभग वह ख़राब ही नहीं होते हैं। अब हम बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में। तो सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्टार्टिंग वाली जो लाइन है वहाँ पर बॉक्स का साइज़ लिखा हुआ दिखाई देगा। उसके बाद में होलसेल जो प्राइस है, यानी कि जो दुकानदार को जो जिस रेट आते हैं वह प्राइस हमने लिखा हुआ है। उससे आगे दुकानदार कस्टमर को जो रेट देता है वह लिखा हुआ है। जैसे कि हम बात कर लेते हैं तीन तीन का जो बॉक्स है वह दुकानदार को बाईस रुपये आता है, वह कस्टमर को तीस रुपये सेल करता है। चार तीन का जो साइज़ है वह सत्ताईस रुपये आता है और बत्तीस रुपये सेल करता है। पाँच तीन का जो बॉक्स है वह तैंतीस रुपये आता है और पैंतीस रुपये वह सेल करता है। आठ तीन का बॉक्स पैंतालीस रुपये आता है, पचास रुपये वह सेल करता है।
पाँच पाँच का जो बॉक्स है पैंतालीस रुपये आता है, वह भी पचास रुपये सेल करता है। नौ तीन का जो बॉक्स है वह अड़तालीस रुपये आता है और साठ रुपये सेल करता है। आठ छः का जो बॉक्स है बासठ रुपये आता है और सत्तर रुपये सेल करता है। दस तीन का जो बॉक्स है वह चौवन रुपये आता है और पैंसठ रुपये सेल करता है। आठ आठ का जो बॉक्स है वह अस्सी रुपये आता है और नब्बे रुपये दुकानदार सेल करता है। ये जो प्राइस हमने आपको इस वीडियो के अंदर बताया है यह आज के दिन का प्राइस बताया है। वैसे दोस्तों आज के दिन का जो होलसेल प्राइस है वह तो लगभग आपको सेम ही मिलेगा। इसके अलावा जो कस्टमर जो प्राइस है वह आपको चेंज मिल सकता है। कई दुकानदार होते हैं कि कम मार्जिन रखकर यह जो बॉक्स वगैरह सेल कर देते हैं। कई दुकानदार होते हैं कि ज़्यादा मार्जिन रखकर सेल करते हैं, तो हो सकता है कस्टमर प्राइस थोड़ा बहुत आपको चेंज मिल जाए। अब हम बात करते हैं फ्यूचर के अंदर इनका जो प्राइस है वह क्या रहेगा। वैसे तो दोस्तों मैं आज आपको नहीं बता सकता कि फ्यूचर के अंदर इनका प्राइस क्या रहेगा, परंतु आपको मैं थोड़ा सा आइडिया से बता देता हूँ। जैसे ही लोहे का जो प्राइस है वह बढ़ेगा तो इन बॉक्स का जो प्राइस है वह भी बढ़ जाएगा। यदि लोहे का प्राइस कम होता है तो ये जो बॉक्स है इनका प्राइस भी कम हो जाएगा। इन lohe ke box का जो प्राइस है लोहे के ऊपर डिपेंड रहता है। इन बॉक्सों को लेकर आपका एक और क्वेश्चन रहेगा कि जो ब्रांडेड जो बॉक्स होते हैं उनका प्राइस हमेशा ही ज़्यादा रहता है। जैसे कि आप किसी भी ब्रांडेड कंपनी की इस तरह के बॉक्स परचेज करेंगे तो आप देखेंगे कि उनके ऊपर पॉलीथीन चढ़ा होगा या गत्ते की पैकिंग के अंदर होंगे या बॉक्स के अंदर इस तरह से ही। और उनका जो प्राइस है वह भी आप देख सकते हैं बॉक्स बॉक्स के अंदर पंद्रह रुपये बीस रुपये आपको एक्स्ट्रा मिलता है। परंतु दोस्तों होता सिर्फ सभी के अंदर लोहा ही है, परंतु इस तरह आप किसी ब्रांडेड कंपनी की तरफ ना जाकर आप किसी भी लोकल कंपनी का बॉक्स परचेज कर सकते हैं। परंतु आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो लोहे की जो चादर है उसकी आपको क्वालिटी चेक करनी है, वह आपको एकदम हेवी दिखनी चाहिए। यदि आप किसी ब्रांडेड के चक्कर में आप यह बॉक्स परचेज करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली लग जाते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह के ब्लैक कलर के जो बॉक्स होते हैं वह परचेज कर सकते हैं, अच्छी क्वालिटी के होते हैं। और यह जो बॉक्स होते हैं ब्लैक कलर वाले आपको मार्केट के अंदर कहीं पर भी आसानी से मिल सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।